नमस्कार आदाब सद्श्रीयकाल कैसे हैं आप दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर परमजीत और आप देख रहे हैं डॉक्टर एजूकेशन दोस्तों आज हम बात करेंगे कैसे प्रकार आपके बॉड़ी पे स्ट्रेस जो है वो एफेक्ट करता है स्ट्रेस आपकी बॉड़ी को कैसे एफेक्ट करता है आज हम ये बात करेंगे और साथ ही बात करेंगे कि स्ट्रेस से आप उस चीजों से आप कैसे बच सकते हैं तो सबसे पहले stress एक तरीके से आपके body को एक threat के जैसा आपकी body उसको लेती है simple ऐसे कि अगर कोई बच्चा रो रहा है वो आपको stress हो सकता उसके वज़े से अगर आप actually में किसी खत्रे में हैं आप कुछी car crash में हैं कोई चोरी हो रही है या even किसी की शादी है तो वो एक stressful environment बर सकता है कोई deadline है वो stressful काम का stress, life का stress बहुत कुछ हो सकता है stress एक part of life है, fact है कि वो सभी पे आएगा mental और physical stress so बहुत जादा मातरा में अगर stress हो जाए तो आपके लिए खराब हो सकता है आपके शरीर के लिए, आपके हार्ट के लिए खासकर अगर आपको उसे manage करना ना आए so body कैसे respond करती है stress को, उसे समझ लेने से आपको मदद मिलेगी ताकि आप manage कर पाए और बहतर समझ पाए कि वो stress आपके लिए healthy है या नहीं जितना भी आप ले रहे है so body कैसे first level पे वो stress hormones release करती है जिसका objective होता है कि आपकी breathing, आपका blood pressure, आपकी heart rate सबको वो fast करते हैं, catacole amines होते हैं cortisol, adrenaline, nor adrenaline जिससे सल्मान खान को kick मिलती है उससे आपको रोजाना stress में kick मिलती है ultimately इससे आपके gear, second gear, third gear, fourth gear में चला जाता है कि अगर कहीं कोई body को लगता है, कोई immediate threat है कोई danger है तो मुझे भागना पड़े, बचना पड़े, attack करना पड़े तो इसलिए सबकुछ high rate पे चलने लगता है problem है कि ये थोड़े देर के लिए तो it's fine, right लेकिन इसी प्रकार की situation अगर हर चोटी बड़े stress में होने लग जाए जब आप danger में नहीं भी हो तब भी होने लग जाए तो ये long term पे रहने से आपकी body पे, आपके heart पे जो side effect कर सकता है over time इसके वज़े से आपको health problems आ सकते हैं इसके वज़े से सबसे common issues क्या आते हैं stomach upset हो जाना, pate खराब होना, focus करने में problem होना, नींद की problem होना, सर में दर्द होना, anxiety होना, mood swings होना ये सबसे common, सबसे पहले और almost सभी को ऐसी चीज़े आज नी तो कल होती ही है उसके लंबे चलते हुए क्या हो जाता है अगर इसको आप manage नहीं करते हैं अगर लंबे समय तक आप stressed हैं और उसके उपर आप एक unhealthy lifestyle जी रहे हैं मानलो आप कहीं smoking कर रहे हो, आप drinking करते हूँ आप भार का बहुत salty, sugary foods, processed foods, junk foods जादा खाते हैं और constant stress में रहते हैं तो इन सब से चलते हैं बहुत आसानी से आपका blood pressure बढ़ जाएगा बहुत आखानी से आपकी body में inflammation आ जाएगा बहुत जादा मातरा में आपके cholesterol, triglyceride आसानी से बढ़ जाएगे और इसके वज़े से आपके heart की rhythm में problem भी आ सकती है heart की rhythm में problem आने के risk बढ़ जाते हैं ये बात के लिए आपको ये समझना है कि stress भी आपके लिए dangerous है और किस-किस प्रकार के stress है उस पे भी dangerous हो सकता है कुछ प्रकार के stress जिस प्रकार जैसे exercise अपने आप में stress होता है वह आपके heart के लिए healthy है वह आपके control में कितना करना कितना नहीं है वैसी कुछ stress आप जैसे चिंता है कोई tension है शादी का tension है इसका tension उसका that kind of a stress are bad stress वह chronic stress वह chronic stress daily basis पे आपको है कि ये करना है वह करना है कुछ बनना है कुछ बनना है वह बहुत stress अगर आप बहुत जादा ले रहे है हैं tension ले रहे हैं या helplessness जैसी situation आ रही है थोड़ा बहुत depression जैसा आ रहा है so that is not healthy for you right loneliness जैसी चीज़े आनी शुरू हो जाती है कई बार अगर आपके family में friend circle है support group अच्छा ना हो तो so anger गुस्सा कई लोग गुस्से में चले जाते हैं गुस्सा आना जल्दी आता है stress से उनकी जो threshold होता है गुस्से का वो कम हो जाता है और कुछ acute stresses वाले conditions तो होते ही होते हैं करी कोई ऐसा episode हो जाता है जिससे आपका गुस्सा या आपका stress जो है उसका outburst निकल के आ जाता है तो ऐसे situation acute stress वाले situation में कई बार heart attack जैसे symptoms या broken heart syndrome जिसको हम बोलते हैं वैसे symptoms हो भी इसलिए फिर भी test करने ज़रूरी होते हैं so heart की बिमारी अगर आपको है तो अपने आप में बड़ा stress है तो लोग already depression में रहते हैं situation में रहते हैं कि मेरे को heart attack हो चुका है मेरे heart की हालत ऐसी है मेरे बच्चे है मैं जीओंगा नहीं तो क्या होगा कैसे होगा so वह एक बहुत बड़ा stress हो जाता है तब भी आपको अपने life को सही रखना lifestyle को सही रखना ज़रूरी होता है और अगर आपको heart की बिमारी नहीं भी है तो इसको ज़रूर ध्यान में रखें कि आप depression या इस प्रकार के stress में ना हो तो करें क्या stress को manage कैसे करें आपको healthy ways find करने होंगे बहुत ज़रूरी है ताकि आपका दिमाग और brain और दिल सही से रहे आप unhealthy behaviors अपने बन करिये बाहर का खाना हो गया junk food हो गया overeating हो गया smoking हो गय drinking हो गया रात को बैडबैड के नेटफ्लिक्स टीवी या वीडियो फोन देखते रहना देखते रहना unnecessary चीजे करते रहना exercise नहीं करनी साला दिन लेटे रहना depression में जैसे भी so unhealthy lifestyle को पहले बंद करिए और healthy lifestyle अपनाईए थोड़ा बहुत आपको योगा करना पड़ेगा योगा के साथ सामय बिताईए और movie भी देखके आईए और हर time low अपने body को अपने शरील को time दो ताके आपकी body जो है वो stress से relax हो पाई recover हो पाई और अगर आप नहीं खुद से कर पा रहे और talk to a doctor तो doctor आपको help कराएगा आपको कई दवाईयों से test करके assess करेगा आपकी body की situation कैसी है और फिर वो अपने तरफ से आपको advice देगा कि आपको यह यह करना चाहिए तो यह basic चीज याद रख लेंगे अगर तो stress से होने वाली दिल की बिमारिया या BP बढ़ना या cholesterol बढ़ने से आप बच जाएंगे तो stress दिमाग में है वो दिल पर ना चड़ जाए उसका धियान च्रोट करना से तो यह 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 याधिया ऊगर बचाव करता है तो Husky perpendicular है करना में है वह यह यह करना समय कर दो लोग परव ech lorsquा में है टाख अ पर इंश है कि आपको वाले लुटैंगे है एंवा लेजह कर हई गले ग्वा उल-गले कर चाह सुम कर लोगर